Hello everyone, welcome to class series. और आज के इस वीडियो में हम जिस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहे हैं वह क्वेश्चन है which term of the AP 72, 68, 64, 60 and so on is zero. तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में क्या बोला है, ये जो एपी की सीरीज, ये आई मीन ये जो एपी की सीरीज है 72, 68, 64, 60 एंड सो ऑन, मतलब ये पूरी एपी की सीरीज है, ठीक है। तो इसके अंदर से कौन सा टर्म है, आई मीन ये जो लास्ट वैल्यू दे रखी है ज़ीरो, क्या ये, अ, एपी के अंदर आता है? अगर आता है तो फिर ये कौन सा टर्म है, अपन को बेसिकली वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो मैं एक बार यहाँ पे एपी की सीरीज लिख लेता हूँ। क्या है series? 72, 68, 64 and 60। 72, 68, 64 and 60 and so on. ये कौन सी सीरीज़ है? ये बेसिकली आपकी एपी की सीरीज़ है। अब इसके अंदर से हमारा फर्स्ट टर्म तो ये हो जाएगा 72, ठीक है। और डिफरेंस क्या होगी? Difference is equals to T two minus T one, second term minus first term. तो फिर डिफरेंस हो जाएगी आपकी बेसिकली सेकंड टर्म 68 और फर्स्ट टर्म 72। तो 68 माइनस 72 कितना होगा? बेसिकली होगा आपका माइनस फोर। तो डिफरेंस आपकी हो गई माइनस फोर और ए की वैल्यू हो गई सेवन एंड डिफरेंस हो गई माइनस फोर, ठीक है। अब क्वेश्चन में बेसिकली बोला है ना which term of the AP this and this is zero. तो फिर हमारा बेसिकली, um, टी एन हो जाएगा ज़ीरो और एन की वैल्यू हो जाएगी क्वेश्चन मार्क जो हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। अब इस डेटा से हम एन टर्म का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, हमको आंसर मिलेगा। हम लिखते हैं T N is equals to A plus N minus one into D. तो फिर टी एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? Zero is equals to A की वैल्यू है सेवेंटी टू प्लस एन की वैल्यू क्या होगी? एन की वैल्यू तो अपन को फाइंड आउट करनी है, राइट। ये हो जाएगा N minus one into D की वैल्यू क्या है? माइनस फोर, ठीक है। इसको आगे हम फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे, हमको आंसर मिलेगा। ये कुछ इस तरीके से होगा, zero is equals to seventy two plus four, अ, देखो प्लस इंटू माइनस है तो माइनस हो जाएगा, सॉरी, ठीक है। ये हो जाएगा फोर एन, तो minus into minus plus four one ज़ा फोर, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से होगा। तो हो जाएगा ज़ीरो इज इक्वल्स टू, ये दोनों लाइक टर्म्स है, सेवेंटी टू प्लस फोर, ठीक है, कितना हो जाएगा? सेवेंटी सिक्स, ये minus four N as it is आएगा, ये जीरो हट जाएगा तो ये हो जाएगा seventy six is equals to four N, okay. Therefore N is equals to seventy six divided by four, कितना होगा? बेसिकली आपका निकलेगा फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइनटीन ज़ा सेवेंटी सिक्स। तो आपको एन की वैल्यू क्या मिली है? नाइनटीन। तो मतलब ज़ीरो ये टर्म है, आई मीन जो ज़ीरो दिया ना वैल्यू वो इस सीरीज़ के, अ, इस सीरीज़ के अंदर आता है। अब वो कब आता है? जैसे सेवेंटी टू फर्स्ट टर्म हो गया, अ, 68 सेकंड टर्म हो गया, थर्ड, अ, 64 हो गया, फोर्थ टर्म 60 हो गया, ऐसे ही नाइनटीन्थ टर्म पे वो ज़ीरो आएगा, ठीक है। तो T nineteen, T nineteen is equals to zero है, ठीक है। तो बेसिकली हम फाइनल आंसर लिखेंगे नाइनटीन्थ टर्म इज ज़ीरो, ठीक है। So this is your answer.